नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूज बैनर मेकर एप्लीकेशन के लिए। इस एप्लीकेशन को हमने उन पर्टिकुलर बिजनेस प्रोवाइडर या कोई शिक्षण संस्थान से संबंधित कोचिंग इंस्टीट्यूट, कोई ट्यूशन क्लासेस और जो उनके ओनर हैं वो कैसे अपने इंस्टीट्यूट को प्रमोट करेंगे, कैसे उनको थोड़ा सा हम सुविधा दे सकते हैं इस एप्लीकेशन से, आइए समझते हैं। जैसे ही आप एप्लीकेशन को पहली बार रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन करके ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ डिजाइन्स इसमें आएंगे। जैसे कि देखें, सबसे पहले एक एग्जाम्पल के तौर पे हमने यहाँ देखा कि कुछ डिज़ाइन पहले से बने हुए हैं, ये हमने एक डिज़ाइन पर क्लिक किया। इसमें आपने देखा कि आपके सामने ऑप्शन है एक क्वेश्चन और उसके कुछ ऑप्शंस। यहाँ से आप कलर कॉम्बिनेशन तो चेंज कर ही सकते हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पे आप समझें। इसमें हमने क्या किया, क्वेश्चन अगर हमें लिखना है, हमने पर्टिकुलर क्वेश्चन पर क्लिक किया और अब चूंकि हमको इंस्टीट्यूट चलाते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे इंस्टीट्यूट के नाम से लोग देखें। हमने लिखा how many states in India. चलो ऑप्शंस हमने लिखा 26, 27, नेक्स्ट सीधा आपको क्लिक करना है पर्टिकुलर पर 28 एंड 29। क्लियर। अभी आपको क्या लेना है यहाँ, लोगो। ये हमारी संस्था का लोगो हो गया। लोगो भी नहीं लेना पड़ेगा अगर हम एक बार अपनी प्रोफाइल सेट कर दें। अब सीधा क्वेश्चन सीधा आंसर, हमने नीचे कुछ लाइन लिख रखी हैं, यहां हम जो मर्जी लिख सकते हैं। हमने यहां लिख दिया फॉर एडमिशन इन, ये हमने अपनी कोचिंग इंस्टीट्यूट का नाम लिख दिया, न्यू इंस्टीट्यूट लखनऊ, जो भी हमारे इंस्टीट्यूट का नाम, कॉल, और हमने यहाँ पर अपना जो है मोबाइल नंबर लिख दिया, कुछ भी जो भी हमारा मोबाइल नंबर है हमने यहाँ लिख दिया। और साइज को यहाँ से हम चाहें बड़ा छोटा कर सकते हैं। अब आप देखिए इसमें क्या हुआ, हमने अपना एक क्वेश्चन लिया, क्वेश्चन का भी साइज बड़ा छोटा जैसा हम चाहें ले सकते हैं। ये देखिए ऑटोमेटिक एडजस्ट होगा। बैनर बना और सीधा अब यहाँ पर जो कंपनी नेम, टैग लाइन और लोगो आ रहे हैं, ये अभी हम अगली स्टेप में समझेंगे। वैसे ये ऑटोमेटिक सेट हो जाएंगे। और फिर भी अगर आप करना चाहें तो सीधा उसी इमेज पर क्लिक करें और आप अपने इंस्टीट्यूट कोचिंग क्लासेस का जो भी आपका इमेजेस गैलरी है और यहाँ से जो है आप अपना लोगो सेट कर सकते हैं, जो भी आपकी संस्था का लोगो है या अपना फोटो है, जो भी आप सीधा सेट करेंगे। और सीधा आप सेव बटन जैसे ही क्लिक किया आपने, आपका बैनर तैयार है। अब ये एक क्वेश्चन हो गया, जैसे मान लीजिए हम एक पर्टिकुलर थीम पर डेली काम करते हैं, हमें क्या करना है, कोई भी एक डिजाइन हमने यहाँ से ले लिया, अलग-अलग डिजाइन यहाँ बने हैं, ये देखें आप, सीधा आपने क्लिक किया, बैकग्राउंड में कोई इमेज लेना चाहते हैं, ये आप अलग-अलग, ये सिंपल एक थीम है पहले से बनी हुई। क्वेश्चन ऑफ द डे, जो भी आपने लिखा क्वेश्चन, सीधा आप आपका क्वेश्चन यहाँ पर आपको टाइप करना है और क्वेश्चन टाइप करने के बाद ऑप्शंस टाइप करने हैं। बैनर तैयार। अब यहाँ हमारी कंपनी का नेम, हमारा Advertisement का एड्रेस कैसे आएगा, तो आपको एक बार जाके प्रोफाइल में एडिट डिटेल, यहाँ पर आपको अपना इंस्टीट्यूट का नाम, न्यू इंस्टीट्यूट, जो भी ओनर के नेम है, ओनर का आपने नेम लिख दिया, जो भी आपका बिजनेस मोबाइल नंबर है आपने यहाँ पर अपना बिजनेस मोबाइल नंबर डाल दिया। अब ईमेल आईडी, न्यू इंस्टीट्यूट, जो भी आपकी ईमेल आईडी है, ये प्रोफाइल अगर हम एक बार बना दें, एड्रेस, एड्रेस हमने लिख दिया और नेक्स्ट। अब देखेंगे आप कि पर्टिकुलर थीम को अगर हम ओपन कर रहे हैं तो अब हमारे पास नेम, एड्रेस पहले से फिक्स हो गया, अब हमें हर बार लिखने की आवश्यकता नहीं है। मोबाइल नंबर पहले से फिक्स हो गया। लोगो हटाना है आप यहाँ से हटा सकते हो, बैकग्राउंड कलर चेंज करना है सिंगल क्लिक। अब ये था एक क्वेश्चन ऑफ द डे। अब कई बार ऐसा होता है कि हमारा, जैसे कहना चाहिए, कुछ क्वेश्चन आंसर, कुछ छोटे-छोटे नोट्स, ये देखिए आप, ये देखें, ये देखिए, ये देखिए, आप एक पूरा बैनर बना पा रहे हो। Question one, question two, question three share कर दिया, इनडायरेक्टली आपका प्रमोशन होगा। आप डेली एक क्वेश्चन बनाइए, दो क्वेश्चन बनाइए, एक पेज बनाइए, शेयर करिए। स्टूडेंट को यही तो चाहिए कि उनको जहां से कुछ मिलेगा वो विजिट करेंगे आपको। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, आप यहां बना लो। नोटिफिकेशन, कई बार ऐसा होता है हमें कोई नोटिस निकालना है किसी भी तरह का, सिंगल लाइन में सीधा आप अपना मैटर यहाँ टाइप कर दो। प्रमोशनल बैनर बनाने हैं, आपका कोई अच्छा रिजल्ट आया है इंस्टीट्यूट का, आप अपने Toppers के नाम यहाँ दिखाना चाहते हैं, बड़ा आसान। ऊपर सब कुछ आ गया, new institute, address, founder name, logo, logo भी ऑटोमेटिक आ जाएगा अगर हम प्रोफाइल में सेट कर दें। सेकंड जो लाइन है, इनमें आप क्या पढ़ाते हैं आप यहां से चेंज कर दो।
अब रैंक होल्डर, आपको कोई शब्द बदलना है, अब यहाँ पर आपको बस स्टूडेंट का फोटो और उसके परसेंटेज एंड करने हैं, ऑटोमेटिक आपका बैनर तैयार। कोई आवश्यकता नहीं है कि आप कोरल ड्रॉ के लिए किसी स्पेशलिस्ट व्यक्ति के पास पहुंचें। आपको सिर्फ अपने Website, जो भी आपका स्टूडेंट है, आपने उनका फोटो यहाँ से एक बार सिलेक्ट करना है और ऑटोमेटिक वहाँ फोटो सेट हो जाएगा। रैंक, स्टूडेंट का नेम सेट कर दो आप और सीधा आपने सेव बटन प्रेस किया, आपका बैनर अभी दो सेकंड वेट करना होता है और ये आपका बैनर तैयार। अब इसका बेनिफिट क्या मिला कि हम अगर डेली का एक छोटा सा हैबिट बना लें और प्रमोशनल हुआ या Quiz हुआ या क्वेश्चन आंसर हुआ या फिर कोई हमारे इंस्टीट्यूट का कोई टाइम टेबल है, बहुत आसानी से आप यहाँ पर अपना कोचिंग इंस्टीट्यूट का टाइम टेबल, ये देखिए बड़ा फायदे का चीज़। आपको क्या करना है, सिंपल अपना बेस्ट टाइम, कौन क्लास लेंगे, क्या टाइमिंग रहेगी और हर एक चीज़ आप बदल सकते हैं इसमें, जहां क्लिक करेंगे वही एडिट होगा। अब प्रमोशन पर्टिकुलर टीचर का, भाई टीचर का फोटो लीजिए, कोई स्पेशल बैच स्टार्ट होना चाहते हैं, टीचर का फोटो लें या लोगो लें, आपकी मर्जी। Facts, कुछ इस तरह से भी बैनर आप निकाल सकते हो, लोगो ऑटोमेटिक आ जाएगा, नेम, टाइटल, मोबाइल नंबर, आपने एक पर्टिकुलर लाइन कुछ भी है जो आपको अच्छा लग रहा है आप लिख दो। यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूट का वाटरमार्क भी आ जाएगा, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। इससे क्या होगा, आपके इंस्टीट्यूट का लोगो बैक साइड में आ जाएगा अगर आप वाटरमार्क को अलाउ करोगे। अब ये कहाँ से आएगा, पहले आपको यहाँ जाके अपने इंस्टीट्यूट का लोगो एक बार सेट करना है अपनी प्रोफाइल में जाके। और फॉर एग्जांपल अब वो कोई भी हम एक आइडिया ले लेते हैं, मान लीजिए व्यक्ति विशेष का हमने फोटो लगा दिया यहाँ, तो अब जैसे जो लोगो है जहाँ पर जिस जिस थीम में जैसे लोगो होगा तो वहाँ ऑटोमेटिक फोटो आ जाएगा। अब जैसे इसको हमने लोगो ना मान के, कई बार ऐसा होता है कि कोई पर्टिकुलर टीचर अपने आप को प्रमोट करते हैं तो टीचर का एक फ़ोटो आ गया। तो ये एक पर्टिकुलर सिस्टम हमारे पास हो गया जिसमें हम Facts, टीचर का promotion, promotional banner, notification, question answer, quiz, इनके साथ में अगर कोई हमें Quotes देना है, सुबह सुबह हम कोटेशन एक निकाल सकते हैं अपने इंस्टीट्यूट के नाम से। Automatic logo, name, mobile number, address automatic लिख गया। सिंगल आपने क्लिक किया और सेव, सेव किया और सेव करते ही दो सेकंड आपको इंतजार करना है, आपके सामने सीधा बैनर तैयार। इसको आप शेयर करें। ये चीज़ें इनडायरेक्टली हमारे नाम को, हमारे ब्रांड को लोगों तक पहुंचा रहते हैं। तो एप्लीकेशन Business News Maker आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और प्ले स्टोर पर डाउनलोड करके एप्लीकेशन है आपका Business Banner Maker और इसको ओपन किया। ये था तब जब हम एक बार लॉगिन कर चुके हैं, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं तो आपको सबसे पहले सीधा जैसे ही आप इंस्टॉल करते हैं आपको नीचे क्लिक करना है नया अकाउंट बनाएं, और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और ईमेल आईडी और नीचे आपका पासवर्ड और रजिस्टर। जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे आप अब यहाँ भी एक नया चीज़ आप देखिए, अगर आप कोचिंग इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करते हैं तो आपके सामने इंस्टीट्यूट से रिलेटेड बैनर्स आएंगे, लेकिन अगर आप कोई बिजनेसमैन हैं, कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं, तो हमने इसमें एक नया फंक्शन और दे रखा है, वो है अदर्स पर जब हमने क्लिक किया, ये देखिए जैसे ये टीचर्स वाला सेक्शन हो गया, ये किसी बिजनेस प्रोवाइडर का, तो वो अगर कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं तो प्रोडक्ट के भी बड़े सिंपल से प्रमोशनल बैनर इस ऐप में बन जाते हैं। बट फिलहाल इंस्टीट्यूट के लिए ये स्पेशल सेक्शन हो गया। अगर आप कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं तो आप इधर भी जा सकते हैं। और सिंपल जैसे ही आपने नया अकाउंट बनाया आपको टेन फ्री मिलते हैं, उसके बाद आप उसका प्रमोशनल जो भी पैकेज है वो परचेज कर सकते हैं। और प्रोफाइल में जाके आपको एक बार अपनी प्रोफाइल सेट करनी है। तो डाउनलोड करें प्ले स्टोर से business banner maker. Thank you so much.